बुले बुले चटी मया की जाए नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस 44 और मैं हूँ आपके साथ दमरिता जैन इस वक्त में मौझूद हूँ वजीरपूर इंडस्ट्रिल एरिया में जहाँ पे पूर्वांचल के लोग छट का पावन पर्व मना रहे हैं और इस वक्त आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि यहाँ पे सभी व्रती लोग मौझूद है आपर्यल जो तेो एक दिन पर ले नहाँ खाते हैं दूसरे ढ़करते हैं आर तिसरे दिन के टुटाथे का जैसे मानते जैसे बच्चे नहीं होते हैं मुझे मता ऑए गश्छ इतनाल आफूजा करते हैं फारूपि बहुत मस्किल है लेकिना को साहते है , रोग सबभनाख चायाते है को भूजा करते है मेरे पीछे तश्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पर कितने जादात पर लोग मौजूद हैं आपको बतादे कि यहाँ पर सारे छटपरती लोग हैं जो अपना उपास इस पूजा के बाद खोलेंगे कहते हैं कि सूरज उगने से पहले यह पूजा की जाती है और सूरज के बाद वो अपने घर जाके पूजा करते हैं उसके बाद यहाँ पास खोलते हैं जो भी व्रती लोग होते हैं वो 36 गंटे का उपास रखते हैं वो जो माईयों ने मिलता हैं मिलता हैं तो 36 गंटे मानते हैं हम लोग है उसमें तीन रोज का त्यवार होता है तीन रोज में जो भी भक्ति जो भी करता है जो भी सक्ति से वह हमको देता है आपको दिखा दें कि यहां पर किस तरीके से पूजा की जाते हैं आप मेरे बीचे देख सकते हैं कि काफी ज़्यादा आतिश बाजी आपर की जा रही है बहुत अच्छी सजावटे की गई हैं बहुत सारे लोगों का आना जाना लगा हुआ हैं यहां पर बीजे लगा गया हैं आतिश बाजिया हो रहे हैं छोटे बच्चे से लेकर बड़े लोग सब ही यहां पर मौजूद हैं और इस छट के पावन पर्व को मना रहे हैं अपने पती के लिए वर्थ रखी हूं और बेटे के लिए गर पलवार के लिए सुख सान्ती के लिए बर्थ रखते हैं छट माई के चटीस घंटे से वो पास रखा हुआ है काफी जादा शोर शराबा दूम धाम से सूर्य भगवान को बलाया जा रहा है ताकि उन्हें अर्ग अर्पित किया जा सके आप देख सकते हैं कि यहां पर इस समय जो ब्रती लोग हैं वो नहर में अर्ग अर्ग अर्पित करने के लि और जब तक सूर्य भगवान अपने दर्शन नहीं देदेते तब तक यह लोग ऐसे ही हाथ में अर्ग अर्पित करने के लिए खड़ी रहेगी जैसे कि आप इस समय देख सकते हैं कि जितने भी यहां पर ब्रती लोग थे वो अपने उपास इस वक्त खोल रहे हैं उन्होंने छटी मया को अर्ग अर्पित कर दिया है 36 गंटे का यह उपास था और अग जाके लोग कुछ प्रहण कर पाएंगे पहले दिन से 30 दिन तक यह उपास रखा जाता है काफी मुश्किल था लेकिन और मुश्किलों के बार भी लोगों के जहरे पर एक शिकन नहीं है सभी के बीच हशर उल्लास का मोहल है और आस्मान में आतिश बाजियों के साथ चटी मया को उनने अर्ग अर्पित किया है सही रहा अच्छा करें, पुजा पाठ करें, खरना करें, घर जाने गवाद घर में पुजा करेंगे तीन दिन को पास है, बच्चे के मानत मानत है, मान सब पूरा हो गया, हम करी थी, चाट खाने जाने के बाद में खाना उनने बनाएंगी, खाएंगी, परसाथ सबकर के बाटूंगी तब अच्छा रहे हैं, यह हमारा करूना से मुक्ति दे, पहले दो साल जो किये हैं, बहुत बुरी तरह से अपना घर पर ही करना पड़ा, इस वार बहुत अच्छा करूना से बच के यहां पर आये हैं करने, बहुत अच्छे से हुआ है बोले बोले छटी मया की जाए